वेरी गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का रीजनिंग की एक और महत्वपूर्ण क्लास के साथ। परीक्षा भी दे ली, खूब जम के त्योहार भी बना लिया और पुनः हम लोग वापस से रीजनिंग की इस महत्वपूर्ण क्लास के साथ। लास्ट क्लास में हम लोगों ने Ravi Tiwari official YouTube channel पर पढ़ा था paper cutting and folding. Paper cutting and folding के पहले हिस्से को मैंने आपको पढ़ाया था और आज दूसरा हिस्सा हम लोग इसको कवर कर रहे हैं। आज मैंने पुरानी परीक्षाओं में आए हुए सभी प्रश्नों को भी संकलित किया है। चूंकि काफी दिन हो गए हैं तो निश्चित रूप से आपको याद तो होगा, लेकिन फिर भी मैं दो मिनट में ब्रीफ करता हूं और प्रश्नों के साथ आज सारे कॉन्सेप्ट को Paper Cutting and Folding के क्लियर करता हूं। आपको आज शाम को सीट भी मिल जाएगी इस टॉपिक की। आपको ये सभी सीट वगैरह जो हैं और जो भी PDF हैं वो एक टेलीग्राम पे भेजे जाते हैं। उस टेलीग्राम का लिंक जो है वो पहले कमेंट बॉक्स में पिन है, आप प्लीज उसको ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो बैच की समस्त कक्षाएं प्रतिदिन सात कक्षाएं चल रही हैं, वो समस्त कक्षाएं उसी टेलीग्राम पर आपको भेजी जाती हैं। आप सभी लोग उस टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लें। और ये सभी कक्षाएं आपको Ravi Tiwari official YouTube channel से दी जा रही हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार दें, ताकि हम निःशुल्क शिक्षा की एक अलग जगह सकें और हम उन बच्चों को शिक्षा दे सकें जो शिक्षा की मुख्य धारा में शामिल नहीं है। हमारा आपका प्रयास है, तो इस चैनल को खूब सपोर्ट करिए आप लोग। यह भी target with Alok online institute का ही एक चैनल है जो संस्था के द्वारा बनाया गया है। आइए हम लोग इस हम लोग पढ़ते हैं, इस टॉपिक को पढ़ते हैं। इससे पहले जब हम लोगों की क्लास हुई थी तो मैंने आपको बताया था कि Paper Cutting and Folding में तीन से चार चीजें मैंने आपसे डिस्कस की थी। मैं एक बार ब्रीफ करता हूं। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि जो ऊपर और नीचे के परिवर्तन होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत होते हैं, आप सबको अच्छे से याद होगा। दूसरी बात हमने आपसे बताई थी कि जो दाएं और बाएं के परिवर्तन होते हैं वो एक समान होते हैं, ये भी मैंने क्लियर किया था, आपको अच्छे से याद होगा। तीसरी बात बेटा जो मैंने आपको बताई थी वो मैंने ये बताई थी तीसरी बात कि सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले ओपन करते हैं। सबसे बाद की फोल्डिंग को मैंने खूब बढ़िया से समझाया था, जो बच्चे पहली बार इसको देख रहे हैं वो पहला एपिसोड जरूर देख लें। सबसे बाद की फोल्डिंग को मैंने तीन फोल्डिंग तक आपको बताया था पेपर की, सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले ओपन करते हैं, ठीक है। और चौथी बात मैंने आपको बताई थी कि अगर ट्रायंगल शेप पेपर है तो कॉर्नर कभी भी परिवर्तित नहीं होता, कॉर्नर परिवर्तित नहीं होता। क्लियर है ना? ये चारों बातें मैंने आपको बताई थी, खूब बढ़िया से मैंने आपको समझाया था, पेपर के डिजाइन भी बताए थे कैसे होता है। मैंने आपको एक ऐसा पेपर बताया था कि इस पेपर में अगर दो फोल्डिंग हो तो हम इस दो फोल्डिंग को कैसे कवर करते हैं। क्लियर? फिर इसके बाद हम लोग और आगे बढ़े थे तो फिर हम लोगों ने एक ऐसा पेपर भी किया था है ना, जिसमें हमने आपको बताया था कि अगर इस पेपर में तीन फोल्डिंग हो तो हम लोग कैसे कवर करते हैं, इस पेपर को भी किया था। फिर जब हम लोग और आगे बढ़े थे तो हमने पेपर के ट्रायंगल शेप को भी आपको बताया था, जहां पे मैंने बताया था कि इस फोल्डिंग में ये कॉर्नर कवर होता है, लेकिन ऊपर वाले फोल्डिंग में कॉर्नर कवर नहीं होता। और इतनी चीजों के साथ मैंने आपको इन चारों पॉइंट्स को जस्टिफाई भी किया था, खूब बढ़िया से समझाया भी था और आप संतुष्ट भी थे। आज भी आपको ये चीजें बिल्कुल से याद होंगी, अगर भूल गए हो तो एक बार देख लीजिएगा। अब जब परीक्षा में प्रश्न आते हैं तो अमूमन हम लोग देखते हैं कि इन्हीं दोनों पेपर्स को मर्ज करके पेपर बनाए जाते हैं। जैसे इन दोनों आकृतियों को, त्रिभुज और इसकी आकृति को मिला के बहुत सारे ऐसे पेपर्स बनाए जाते हैं जो आपको दे दिए जाते हैं रैंडम। एग्जाम रूम का एक प्रेशर भी होता है। एग्जाम रूम के प्रेशर में हम इन्हीं कॉन्सेप्ट से उसको कैसे हल करें, क्योंकि Paper Cutting and Folding में इन चार बातों के अलावा पांचवी बात आपको तैयार करने की जरूरत ही नहीं है। ये टॉपिक <clears throat> बेहद ही आसान टॉपिक है, ये मेंटल प्रोसेस है। मैंने पिछली बार जब आपको पढ़ाया था तो ऑलरेडी आपको सारी चीजें समझ में थी। तो अब हम पिछली परीक्षाओं के 10 सवाल 15 सवाल को आज लेते हैं और इस कॉन्सेप्ट को और क्लियर उन सवालों के माध्यम से करते हैं ताकि किसी भी तरीके का कोई सवाल आए तो बच्चा आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो जैसे यह एक सवाल है, आप लोग देख रहे हैं ट्रायंगल शेप पेपर है। सबसे पहले आपको ट्रायंगल शेप पेपर की एक आकृति दी गई है। अब इसमें साफ किया गया है, देखो इस तरीके का जो पेपर होता है ना, अब इसमें देखो बेटा साफ किया गया है कि ये जो है आपको कैसे इस पेपर को, एक मिनट में इसको थोड़ा सा सेट कर लूं। हाँ देखो यह एक पेपर है और इस पेपर में बिल्कुल सेट किया गया है कि तीन तरीके से इस पेपर को मोड़ा गया है। आप लोग भी देख रहे होंगे ट्रायंगल शेप पेपर है और नीचे चार उत्तर आकृतियां दी गई हैं। अब देखो बेटा, जब हमें इन पेपर्स को हल करना है <clears throat> तो सबसे बात की फोल्डिंग को, तो पहली फोल्डिंग देखो ये है, मतलब इस पेपर को ऐसे मोड़ा गया है। फिर दूसरी फोल्डिंग ये है, ऐसे मोड़ा गया है। अब तीसरी फोल्डिंग ये है, ऐसे मोड़ के फिर ये काटा गया। तो मैंने आपको उस दिन भी समझाया था, अगर हम इसका सॉल्यूशन बनाएंगे तो हमने, मैंने आपसे हमेशा कहा कि इसके सॉल्यूशन बनाने के लिए आप क्या करिए कि आप यहाँ पे एक ट्रायंगल ही बना लीजिए, सबसे आसान है। ठीक, अब इसकी मूल आकृति ये जीरो है और यहाँ पे ट्रायंगल है। अब जब आप सबसे पहले जब इस फोल्डिंग को ऊपर ले जाएंगे तो ये कॉर्नर चेंज नहीं होगा, याद आ रहा है ना, मैंने आपसे कहा था कि जब आप इस फोल्डिंग को ऊपर ले जाएंगे बेटा तो ये कॉर्नर यहाँ पे चेंज, मैं थोड़ा सा और इसको देखो, जब आप इस फोल्डिंग को ऊपर ले जाएँगे तो ये कॉर्नर चेंज नहीं होगा, बल्कि ये यहाँ पर ऐसे आ जाएगा। अब जब आप ये वाली फोल्डिंग ऊपर हो गई, क्योंकि ये हिस्सा तो कवर होगा नहीं बेटा, जब आप इस फोल्डिंग को इधर से इधर खोलेंगे तो अब इस फोल्डिंग को खोलने पे क्या होगा कि ये जो दोनों है ये एक समान आ जाएँगे, क्योंकि लेफ्ट और राइट के हैं, और ये कॉर्नर जो होगा ये कॉर्नर यहाँ पर ऐसे शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर? तो सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले खोला, फिर हम लोगों ने ऐसे किया। अब हमें देखना है कि इस आकृति को कहाँ मिल रहा है, तो ये आकृति आपको सी ऑप्शन में मिल रही है, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पेपर में जब हम इसको हल कर रहे हैं तो हमें 15 सेकंड से ज्यादा का समय नहीं लगना चाहिए। 15 second paper cutting and folding के सवालों को बहुत है। प्रारंभ से जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ये मान के चलिए कि हमें टाइम को जरूर देखना है। कोई सवाल बेटा अगर आप एक मिनट में हल कर रहे हैं तो वो आपके लिए बेकार है, हल करके भी वो सवाल आपके लिए बेकार है, क्योंकि एक मिनट में हल करने का मतलब है कि पेपर का छूटना तय है। तो हम पेपर की जब प्रैक्टिस करें, हम सवालों की प्रैक्टिस करें, तो हम ऐसे प्रैक्टिस करें कि हमारा उद्देश्य हो कि हम 15 सेकंड में उस सवाल को हल कर सकें, बेहतर तरीके से हल कर सकें। और चिंता मत करिए, कोई सवाल आपका छूटेगा नहीं, कैसा भी लेवल आए, आप इसको टेंशन मत लीजिए। चलिए दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। अब जैसे दूसरा सवाल है, ठीक है, थोड़ा सा स्केल से मैं एडजस्टमेंट इसका सेट कर दूं, बड़ा कर लूं, ये हाँ ये पर्याप्त बड़ा है। देखो अब दूसरा सवाल है, अब इसमें एक ट्रायंगल दिया गया है। अब इस ट्रायंगल को ऐसे खोलना है, इसको इस तरीके से खोलना है इधर। अब देखो चार आपको आकृतियाँ दी गई हैं। हालाँकि <clears throat> इस प्रश्न की आकृति के साथ जो नीचे की आकृति है वो थोड़ी सी टिल्ट होनी चाहिए। जब हम इस पेपर को पहले तो ऐसे मोड़ा और फिर हमने ऐसे मोड़ा, जब हम इस पेपर को ऐसे मोड़ेंगे तो ये कॉर्नर पूरा कवर होगा। जब हम इसकी आकृति को बेटा बनाएँगे, देखो ये तो इसकी मूल आकृति हो गई, यहाँ पे एक जीरो हो गया और यहाँ पर ये ऐसे आकृति हो गई। अब ये चूँकि ऐसे खोलना है आपको, तो जब आप इसको ऊपर की तरफ खोल के जाएँगे थोड़ा तिरछा होगा, तो ये जीरो आपका यहीं पर सेट हो जाएगा ऐसे, और ये आपका चला जाएगा कहाँ पर, ऊपर की तरफ चला जाएगा ये जीरो सेट होके, तो ऊपर की तरफ ही जाएगा बेटा, तो यहाँ पे कैसे जाएगा, लगभग ऐसे चला जाएगा, यहाँ पर इस आकृति में चला जाएगा। क्लियर? अब आप जब इसको ऐसे खोल लेंगे तो ये एक आकृति बेटा यहाँ आ जाएगी, ये दो दोनों जीरो हैं वो ऐसे सेट हो जाएँगे और ये आकृति आपकी यहाँ पे आ जाएगी। हालाँकि ये आकृति थोड़ी सी तिरछी होनी चाहिए, जैसे ये आकृति अगर टिल्ट होती तो इसका बेहतर रिस्पॉन्स आ जाता, क्योंकि हम ऐसे इसको खोल रहे हैं तो ये इस तरीके से, तो उस हिसाब से इसका जो सही उत्तर होगा वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर होगा। क्लियर? अब आप कहेंगे सर इस आकृति को जब हम यहाँ से इस तरीके से ऐसा मोड़ेंगे तो ये इस कॉर्नर को जरूर कवर करेगी पूरे हिस्से को, क्योंकि देखो एक त्रिभुज की जो आकृति ऐसी होती है जब, और ऐसे को हम जब सीधे ऐसे मोड़ते हैं, ऐसे मोड़ते हैं, तो ये इस हिस्से को कवर नहीं करती, ये हिस्सा छूट जाता है।
लेकिन इस पेपर की आकृति को ऐसे जब हम मोड़ेंगे ऐसे, तो अब ये हिस्सा पूरा कवर होगा। ये जब हम उधर से लेके इधर आएंगे तो ये ऊपर से नीचे, क्योंकि एक स्वयं में ट्रायंगल है, तो ये ट्रायंगल इस शेप को कवर करेगा। जब हम इसको खोलेंगे तो ये आकृति इस तरीके से बिहेव करके ऊपर की तरफ चली जाएगी। क्लियर है? तो उम्मीद है कि सबको समझ में आ गया होगा। ऐसे सवालों से भी घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। ठीक है, चलिए तीसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अब ये एक आकृति है। इस तरीके की आकृतियां बहुत आसान होती हैं, लेकिन देखने में हमें लगता है कि थोड़ी सी हमें परेशानी हो रही है इस आकृति में। ठीक है, तो इस आकृति को हम कैसे देखेंगे? इसको बड़ा मजा आता है करने में। चलो चलो, अब देखो, अब जैसे ये आकृति है बेटा, इस आकृति को तीन तरीके से मोड़ा गया है। इस आकृति को ऐसे मोड़ा गया है, फिर ऐसे मोड़ा गया है। अब देखो, जब इस आकृति को ऐसे मोड़ा गया तो सबसे बाद की फोल्डिंग को आप खोलेंगे तो सबसे पहले तो ये जो ऊपर वाला कॉर्नर है वो तो पहले इधर आ जाएगा। ठीक है, अब इस आकृति को जब आप ऐसे खोलेंगे बेटा तो ये कॉर्नर इधर आ जाएगा और ये कॉर्नर इधर आ जाएगा। इससे ज्यादा इसमें कोई परिवर्तन होना ही नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि इससे ज्यादा इसमें करने के लिए कुछ है ही नहीं। फिर से सोचो, जैसे देखो बेटा ये है, है ना, तो जब हम इसको पहले ऐसे खोलेंगे तो जो ऊपर का हिस्सा है वो नीचे आ जाएगा, और जब हम इसको ऐसे खोलेंगे तो ये ही शिफ्ट हो जाएगा। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्लियर है? चलो इस सवाल का उत्तर पहले आप लोग दे लीजिए। सबसे पहले कोशिश करिए इस सवाल का उत्तर बेटा पहले आप लोग दे दें। चलो हम्म, बताइए सभी लोग अच्छे से बताइए क्या उत्तर होगा इस सवाल का, चौथे का। तीन फोल्डिंग दिख रही है, है ना, कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर लिखिएगा आप लोग। तीन फोल्डिंग दिख रही है। अगर किसी सवाल में कोई डाउट रह जाए, कोई परेशानी हो तो हड़बड़ाना नहीं है, आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं अगले दिन की क्लास में फिर इसको ले लूंगा। आराम से पढ़िए। अब देखो, सबसे पहली फोल्डिंग ये हो गई, दूसरी फोल्डिंग ये हो गई और तीसरी फोल्डिंग ये हो गई। अब इसके बाद ऊपर काटा गया है। अब इस आकृति को अगर हम खोलते हैं, यही बना लीजिए, आंसर अपने आप आ जाएगा। देखो तो ये एक फोल्डिंग थी जो बीचों बीच थी, तो सबसे पहले तो इस फोल्डिंग को आप खोलेंगे नीचे, ये फोल्डिंग जब हम लोगों ने खोली तो ये यहां आ गई। क्लियर है? यहां आ गई बेटा, चार हो गए। अब चार के बाद देखो बेटा, ये फोल्डिंग मैंने एक सवाल आपको कराया था, तो ये जो पहली फोल्डिंग है ये यहां से लेके यहां तक है, मतलब ये पहली फोल्डिंग पूरे इस हिस्से को कवर करेगी यहां तक। फिर दूसरी फोल्डिंग जो होगी, मैं कलर बदल के बताता हूं, जो दूसरी फोल्डिंग होगी वो यहां से यहां तक होगी, ये दूसरी फोल्डिंग है। और जो पहली फोल्डिंग है, अगर आप गौर से देख रहे हैं, मैं कलर बदल के बताता हूँ, तो पहली फोल्डिंग होगी जो वो यहाँ से यहाँ तक की है। क्लियर? अब जब हम पहली फोल्डिंग को या दूसरी फोल्डिंग को किसी को भी खोलेंगे, जैसे मान लीजिए हम इस फोल्डिंग को यहाँ लेते हैं, तो ये चारों बेटा इस तरफ शिफ्ट होंगे, दो नहीं चारों। ये जो होगा वो इधर आएगा और ये जो होगा वो इधर आएगा। और जब हम इसको इधर खोलेंगे तो फिर ये चारों शिफ्ट होंगे, तो ये देखो जो दो इधर आएँगे और ये दो इधर आएँगे। इसके अलावा इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो जब कभी हमें ऐसा प्रश्न मिलता है परीक्षा में, तो हमें लगता है ऐसे प्रश्न में कि हम <coughs> जिन चीजों को देख रहे हैं बेसिकली हम जल्दी जल्दी में जैसे सर्कल्स की संख्या, ट्रायंगल्स की संख्या को पढ़ने में गलती कर देते हैं। तो आपको पढ़ने में ये गलती नहीं करनी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपने देखा तो कितने हैंगे, दो तो चार दो छह। तो अब यहाँ पे हमने देखा कहाँ पे छह है बेटा, तो ये देखो ये तो फिगर होगा नहीं, इसका गलत है, ये तो बहुत कम है, ये भी नहीं होगा, यहाँ पर चार है ये भी नहीं होगा, तो ये होगा दो दो चार छह, तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ये छह यहाँ पर होगा, तो इसका मतलब कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। क्लियर है? चलो तो यहाँ तक बच्चा क्लियर हो गया। अगला सवाल लेते हैं पांचवा। अब देखो बेटा, अब जैसे कभी नॉन वर्बल के कुछ फिगर ऐसे दे दिए जाते हैं आकृति में, मैं पहले थोड़ा सा इसकी स्केल को स्पष्ट कर दूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से ये दिखाई दे। चलो अब देखो, जैसे एक फिगर है, अब नॉन वर्बल में जो ट्रायंगल तो बना है, बट ट्रायंगल को थोड़ा सा क्या कर दिया गया, डार्क कर दिया गया। आप लोग पहले अच्छे से फिगर को देख लीजिए। ट्रायंगल को डार्क कर दिया गया है और डार्क ट्रायंगल के हिसाब से इसको लिया गया है। दो फोल्डिंग है, पहली फोल्डिंग ये है और दूसरी फोल्डिंग फिर ये है, इसको ऐसे काटा गया है। क्लियर? अब हम इसको जब बनाएँगे बेटा अपने हिसाब से इसको जैसे काटा गया है, तो बेसिकली <clears throat> सबसे पहले हम इस फोल्डिंग को हम ऐसी में ड्रॉ कर देता हूं। सबसे पहले हम इस फोल्डिंग को खोलेंगे तो ये जब बगल में बेटा आएगा ये, ये ट्रायंगल ऐसे, तो ये ट्रायंगल एक ऐसे हो जाएगा और एक ऐसे हो जाएगा, देख रहे हो ना। तो ये यहाँ पे ऐसे ऐसे ये डार्क शेड जैसे आया है, ये डार्क शेड यहाँ पे ऐसे आ जाएगा। अब जब ये पूरी आकृति इस तरफ पलटेगी बेटा, तो ये जो ट्रायंगल है ना, इस तरफ से इस तरफ आने में इस ट्रायंगल का शेप बदलेगा। जैसे ये शेप ऐसे होगा और ये शेप यहाँ पर ऐसे होगा। अब एक कॉमन सेंस की बात है कि यहाँ पे हमें देखना है, क्योंकि जब यहाँ से यहाँ पे आया है ट्रायंगल ऐसे पलट रहा है, तो ट्रायंगल का ये शेप क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। तो एक आकृति बेटा ऐसे हो जाएगी और फिर एक आकृति इसकी ऐसे हो जाएगी। क्लियर है? तो इस तरीके की दो आकृतियाँ आपको यहाँ से भी दिखेंगी Paper cutting & Folding में, ये ऊपर का नीचे परिवर्तन। तो अब हमें देखना है कि ऐसा कौन सा आकृति है। ये आकृति तो हो नहीं सकती और ये भी आकृति हो नहीं सकती। ये इसलिए नहीं होगी क्योंकि इनके चारों जो एंगल्स हैं वो दिशाएँ एक समान है, जो कि संभव नहीं है, अपोजिट डायरेक्शन, तो डी ऑप्शन सही होगा। बेसिकली ये देखो बिहेवियर का टॉपिक है, पढ़ने से ज्यादा ये मेंटल प्रोसेस है, दिमाग का खेल है। तो अगर हम इसको आसानी से सोचें, जल्दबाजी में गलती ना करें, अगर आपको चार पांच कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर ये आपका गलत नहीं होगा, फिर इजीली आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इसको पेपर को लिया तो अब चार है तो चार ही शिफ्ट होगा, तो ये और ये तो होगा नहीं, लेकिन जब यहां से इस दिशा में आएगा तो ये अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, है ना। तो इसका सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा बताओ, डी ऑप्शन इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला बढ़ते हैं, छठवां। इस सवाल को मेरा प्यारा बच्चा खुद ही लगाएगा, आंसर करेगा। मैं थोड़ा सा इसको स्केल में ले आता हूं। चलो अब बता दो जरा सा बेटा इसका आंसर क्या है, आप बताओ, सभी बच्चे बता दें इसका आंसर क्या है। मैं आपको समय भी देता हूं थोड़ा सा, आप लोग भी लगाएं, बताइए। चलो दो फोल्डिंग है, ये तो क्लियर हो गया। अब दो फोल्डिंग के हिसाब से हमें इसको देखना है, ठीक है। तो दो फोल्डिंग के हिसाब से बेटा जी जब हम इसको देख रहे हैं तो कैसे हम इसको देखेंगे, तो गौर से देखो। अब देखो ये फोल्डिंग है यहां से यहां, बिल्कुल कॉमन है, तो ऊपर से नीचे आएगा तो ये तो यहीं हो जाएगा और ये यहां हो जाएगा। भाई जब ऊपर से नीचे आया तो सेम हो जाएगा। अब ये यहां से बेटा इस तरफ जाएगा तो ये सर्किल तो दोनों यहीं हो जाएंगे हमारे, और ये सर्किल जैसे यहाँ पे है वो दोनों यहाँ पे हो जाएंगे, तो दो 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 का सेट बन जाएगा। तो दो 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 का जो सेट है उस हिसाब से सी ऑप्शन हमारा सही उत्तर हो जाएगा, करेक्ट आंसर। क्लियर है? दो इधर, दो का इधर, दो का इधर और दो का इधर, तो सी ऑप्शन उस हिसाब से हमारा सही उत्तर हो जाएगा। इजी प्रोसेस है। सातवां, चलो अच्छा सवाल है, सब ये सारे सवाल बेटा परीक्षाओं में पूछे गए हैं, ठीक है, एसएससी में भी पूछे गए हैं, यूपी ट्रिपल एससी में भी पूछे गए हैं। बताइए, इस तरीके के सवाल बहुत बेहतरीन होते हैं क्योंकि ये हमें सोचने पे भी मजबूर करते हैं और हमसे गलतियां भी करवाते हैं। तो इस तरीके के सवालों को बहुत बढ़िया से देखना है। जैसे देखो दो फोल्डिंग है, अब फोल्डिंग देखो कैसी है। ये फोल्डिंग एक तो देखो बेटा फोल्डिंग ऊपर से नीचे की ओर है, पहले तो ये देखो ऐसे फोल्डिंग नहीं है, इस तरीके से वर्टिकल फोल्डिंग, ऊपर से नीचे की फोल्डिंग है। ऊपर से नीचे की फोल्डिंग के बाद इसको फिर ऐसे करके काटा गया है। तो अब ये आकृति जो बनेगी बेटा ना, वो अब सबसे पहले ये फोल्डिंग खुलेगी, मतलब कौन सी फोल्डिंग, इधर वाली फोल्डिंग सबसे पहले खुलेगी। तो अब बताओ इस चित्र को अगर आप इधर शिफ्ट करोगे तो बेसिकली ये ऐसे आप सॉरी थोड़ा सा ये कैसे शिफ्ट होगा, अगर मान लो हम इसको ऐसे कर दें तो हमारे लिए आसान होगा, ठीक है। अब इसको पहले अगर हम देखें तो पहले ये ऐसे शिफ्ट होगा और फिर जो है ये इसी तरीके से ऐसे शिफ्ट हो जाएगा, हो जाएगा। और अब हम जब इसको ऊपर ले जाएंगे ये जितना इधर कोण है उतना इधर हो जाएगा ऐसे शिफ्ट, और जितना ये टिल्ट है उतना इधर हो जाएगा। जब हम इसको ऊपर ले जाएँगे तो इसकी हूबहू अपोजिट आकृति ऊपर भी शिफ्ट हो जाएगी। कैसे? अब अपोजिट आकृति ऊपर शिफ्ट होगी तो ये टेढ़ा होगा। देखो ये फूल तो बन नहीं सकता, ये स्टार इसलिए नहीं हो सकता बेटा क्योंकि ये जो स्टार है बिल्कुल सीधा है, मतलब 90 डिग्री के एंगल में। ये देखो, ये देखो, ये ये इधर से सीधा जा रहा है, ये सीधा जा रहा है, ये सीधा, ये से नहीं, ये टिल्ट है तो ये टिल्ट ही होगा, है ना। अब जब ये टिल्ट होगा बेटा तो एग्जैक्टली आप देखो कि इस आकृति को जब हम लोग ऊपर बनाएँगे तो ऊपर ये आकृति कैसे बनेगी, ऐसे बनेगी और फिर वो ऐसे होगा एक जेट की तरह। और ये आकृति जब हम ऊपर ले जाएँगे तो कैसे, ऐसे होगी और ऐसे होगी। इस तरीके की आकृति ये बनेगी। तो ये बेसिकली जो हमारा चित्र निकलेगा वो बी ऑप्शन वाला चित्र निकल जाएगा, है ना, बी ऑप्शन वाला चित्र निकल जाएगा। जब आपको आंसर दिया जाता है बेटा तो आंसर में किसी भी कीमत पर <clears throat> ये लाइंस नहीं खींची होती, तो हमें फ्रेश ही आंसर लगाना होता है। परीक्षा में क्या होता है, एग्जाम रूम के प्रेशर में हम जल्दी जल्दी में कर सकते हैं कि हम बी की जगह सी कर दें, सी की जगह बी, नहीं, हमें देखना होगा कि टिल्ट है अगर तो इसका जो रिफ्लेक्शन होगा या कटिंग के बाद जो आएगा वो टिल्ट ही आएगा, ये कभी भी सीधे डायमेंशन में नहीं आ सकता, 90 डिग्री के डायमेंशन में नहीं आ सकता। क्लियर हो गया बच्चे को? चलो आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ लो बेटा। अब देखो जैसे ये एक बहुत बेहतरीन प्रश्न है, इस प्रश्न को देख लो। मैं चाहता हूँ कि इस प्रश्न को आप ही लोग लगाएँ एक बार, बताओ। अब कभी-कभी क्या होता है ना, जैसे कवर नहीं करते, ऐसे भी प्रश्न दिए जाते हैं, तो कवर नहीं करते ना तो हमारे लिए कठिन आकृति कठिन हो जाती। तो आप इस सेंस में रखिए कि अगर हमें कवरिंग लाइन नहीं दी गई है तो हम एक कवरिंग लाइन को बना के चले, क्योंकि देखो इसमें कवरिंग लाइन नहीं है। अगर हम कवरिंग लाइन बनाए तो ये आकृति हमें ऐसे दिखेगी, इसकी भी कवरिंग लाइन बनाए तो ये आकृति हमें ऐसे दिखनी चाहिए। कवरिंग लाइन छोड़ दी है कंफ्यूज करने के लिए। तो ये कॉमन सेंस की बात है कि भाई बॉर्डर तो होगा ही, जब बॉर्डर है तो यहाँ पे इसको आगे भी जब हम बॉर्डर बनाए तो ये हमें ऐसे बॉर्डर दिखेगा। और ऐसे सवाल पूछे भी जाते हैं बिना बॉर्डर के, केवल वो केवल आपको कंफ्यूज करने के लिए। और इसका जब हम बेटा बॉर्डर बनाए तो इसका बॉर्डर हमारा ऐसे होगा, यही होगा। चलो बॉर्डर बन गया। अब देखो दो फोल्डिंग है, अब निशान नहीं लगाए तब भी समझ लीजिए कि पहली फोल्डिंग ये है और दूसरी फोल्डिंग ये है, और हमें इसी फोल्डिंग को क्या करना है, करेक्ट करना है। कैसे करेंगे? अभी तक आप लोगों का बेटा उत्तर देखते ही आ गया होगा, कॉमन सेंस की बात है। तो सबसे पहले यही आकृति पूरी इस तरफ जाएगी। कैसे? देखो ये ऐसे जाएगा, ये ऊपर ऐसे जाएगा, फिर ये यहाँ पे ऐसे आएगा, और ये जो आकृति होगी नीचे वाली, ये आकृति कैसे होगी, ऐसे जाएगी। अब अब यही जब नीचे की तरफ जाएगी बेटा, तो अब देखो ये आकृति इससे चल के यहाँ पे आएगी, ये आकृति यहाँ पे आएगी। अब देखो ये आकृति यहाँ पे जब नीचे आएगी तो इसका भी बनेगा ये कैसे, ऐसे, और ये आकृति जब नीचे आएगी तो ये आकृति ऐसी होगी, ये आकृति ऐसी होगी, और ये आकृति जब नीचे आएगी तो ये ऐसी होगी और ये ऐसी होगी। अब ऐसी आकृति बेटा कौन सी दिख रही है, एक हमें देखना है गौर से कि कौन सी आकृति हमें हूबहू इस अवस्था में दिख रही है। जिस अवस्था में हमारी आकृति है तो आप पाएंगे कि इस अवस्था में हमें जो आकृति दिख रही है बेसिक, देखो ये आकृति चार होनी चाहिए, ऐसे कितनी होनी चाहिए। अब चूंकि हमारा तो ये मशीन का बना होता है, यहाँ पे ये शेप बीचों बीच कितने होने चाहिए, चार होने चाहिए, ठीक है। तो बीचों बीच जो चार शेप है बेटा वो ये वाली आकृति आपको दे रही है बी। ये देखो ये दोनों शेप आ गए आपके, ये वाले जो शेप है बॉर्डर के बाद ये दोनों शेप आ गए जो ये वाले शेप हैं, और ये दोनों शेप आ गए जो ये वाले शेप। तो आपकी खूबसूरत आंखों का भी यहाँ पे काम है कि आपकी खूबसूरत आंखें कितने बढ़िया से इस आकृति को देख रही हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा बताओ, अब मेरा बच्चा बताएगा कि ये बताओ बेटा, ये करके दिखाओ। चलो करके दिखा देगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जल्दी से बता दो, ये तो हलवा है बेटा तुम्हारे लिए, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, खटाक से कर दोगे। हलवा बता दो बेटा, हलवा सूजी का है कि आटे का है कि गाजर का है कि मूंग का है कि लौकी का है, बताओ कौन सा हलवा है। जो सबसे सरल आपको लगता हो वही हलवा लिखना है, इसका मतलब जो सबसे सरल है वही सबसे बढ़िया है, ठीक है। मैं समझ लूंगा कि ये सबको यही पसंद है। फिर जब आपका चयन होगा बेटा और आप मुझसे मिलने आओगे ना, तो मैं वही हलवा आपके लिए निकाल के रखूंगा, ठीक है। चलो हलवा की लिस्ट बना लेता हूं, बता दो। अब देखो बहुत आसान है, देखो अब दो फोल्डिंग है, एक ए फोल्डिंग और ये एक ए फोल्डिंग, बहुत ध्यान से देखना, ये दोनों फोल्डिंग है और उसके बाद तीन ए फोल्डिंग। अब गौर से बताओ बेटा, इस फोल्डिंग को जब हम यहां से लेके यहां तक त्रिकोण में कर देंगे, यहां तक आ जाएगी, और इस फोल्डिंग को हम यहां से त्रिकोण में यहां तक कर देंगे तो क्या ये बीच वाले को कवर करेगी? नहीं करेगी। तो ये तीन तो बेटा यहाँ पे देखो, जब ये खुलेगा तो ये तीन तो ऐसे ही रहेंगे, ठीक है, रहेंगे कि नहीं रहेंगे। अब हम ऊपर ले जाएं, क्योंकि हम पेपर को त्रिकोण मोड़ रहे हैं ना, तो ये बीच वाले हिस्से को कवर ही नहीं करेगा। छह ये ऐसे ही हो जाएंगे। तो सिंपल है ना, तो ये आकृति आ सकती है ना, तो ये आ सकती है ना, तो ये आ सकती है, सीधे सीधे ये आकृति आएगी। जो छह है वो छह इसी गैप में रहेंगे, क्योंकि इसके और इसके कॉर्नर का इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर? तो सही ऑप्शन हमारे लिए क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्लियर हो गया? सही ऑप्शन हमारे लिए डी हो जाएगा। आगे बढ़ जाए बेटा, चलो दसवां सवाल हो जाएगा, बताओ एक और बेहतरीन सवाल बेटा आपके सामने दसवां।
चलो पहले अब हम लोग नॉन वर्बल को ही अच्छे से खत्म कर देते हैं, ठीक है। ये बहुत बढ़िया सवाल है, बताओ बच्चा इस सवाल का उत्तर क्या होगा। चलो अब दसवां सवाल मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूं, ठीक है, आपको उसको आंसर करना है मुझे होमवर्क में है दसवां सवाल कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, क्योंकि सारे मैं ही लगवा दूंगा फिर मजा नहीं आएगा। मैं सीट तो एक भेज ही रहा हूं, साथ में मैं ये सवाल आपको होमवर्क में दे रहा हूं, तो आप मुझे बताएंगे। गौर से देखिएगा, इसमें दो है, है ना, नहीं आएगा तो मैं समझाऊंगा, अच्छे से देख लीजिए। और इसमें दो है और ये यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा पूछा भी गया है। कैसे, एक तो देखो बेटा ये इसका ऐसे कटिंग किया गया, इसके बाद एक तो इसमें ये है और दूसरा फिर ए है, और हमें पूरी उम्मीद है कि मेरा बच्चा इस सवाल को लगा लेगा। तो दसवां आपके लिए होमवर्क है, ठीक, थोड़ा सा कठिन सवाल होमवर्क में मैंने दिया। तो बेसिकली आपने देखा यहाँ पर एक सवाल मैंने होमवर्क के लिए दिया है और अब मैं आपको यहाँ पे सीट भी भेज रहा हूं। नॉन वर्बल में तीन चार टॉपिक जो है वो आपके लिए बहुत जरूरी है। मैंने पहले भी एक बार बताया था, मैं फिर भी कह देता हूं कि अगर आप वीडियो एग्जाम के हिसाब से देखें तो तीन से टॉपिक जहां से क्वेश्चन आपके बनने ही बनने हैं। एक तो आपका हो गया paper cutting and folding, paper cutting and folding, ये टॉपिक हो गया जिसकी सीट आज मैं आपको अभी दे रहा हूं, ठीक है। बहुत टाइम पास करने की जरूरत नहीं है, इतने में ही आराम से कवर हो जाएगा। दूसरा जो आपका टॉपिक है वो है आपका figure counting. Figure counting, figure counting भी आपको थोड़ा अलग तरीके से पढ़ना है कि फिगर काउंटिंग में आएगा क्या, वो भी दे दूंगा। और तीसरा जो टॉपिक है वो हम लोग कहते हैं इसको structure, division, rotation of figure, structure, division and rotation of the figure. इन तीनों के अलावा बेटा जो दो टॉपिक आपके पूछे जाएंगे वो एक पूछा जा सकता है आपके लिए जो एनालॉजी, जो सीरीज होती है, एनालॉजी सीरीज, नॉन वर्बल की बात कर रहा हूं, और जो है क्लासिफिकेशन सीरीज, सीरीज, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, यहां से आपके बहुत सारे नॉन वर्बल के टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे। इसके अलावा कुछ बहुत छोटे-छोटे टॉपिक होते हैं जो बहुत आसान होते हैं। जैसे कल जब मैं आपका लेक्चर लूंगा तो कल मैं जैसे दो टॉपिक आपको एक साथ ही कवर करा दूंगा जो बहुत आसान टॉपिक आपके होते हैं। जैसे एक होता है कंप्लीशन ऑफ द फिगर, ये बेसिकली एक तरीके से टाइम पास है। कंप्लीशन ऑफ द फिगर, इसमें कुछ होता नहीं, एक बार बता दूंगा तो आप इसको वैसे भी क्लियर कर लेंगे। और दूसरा होता है एम्बेडेड फिगर है, जिसको आप कहते हैं हिडन फिगर। कभी-कभी पूछ लिया जाता है, लेकिन इतना आसान होता है कि केवल आपकी खूबसूरत आंखें अगर एक बार इस पर दया दृष्टि कर दें तो निश्चित रूप से टॉपिक आपका हल हो जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो बहुत जल्दी हम लोग इन टॉपिक्स को भी कवर कर लेंगे, इन टॉपिक्स को भी क्लियर कर लेंगे, जिससे कि आपको यहाँ पे कोई दिक्कत ना हो।
एक बेहतरीन सीट मैं आपको भेजता हूँ। आज सवाल हमारे यहीं समाप्त हो गए, इसलिए हम इस टॉपिक को यहीं रोक देते हैं। मैंने हमेशा आप लोगों से बेटा बात की है कि पढ़ाई लिखाई का शेड्यूल कभी भी घंटे के हिसाब से मत बनाना, पढ़ाई लिखाई का शेड्यूल हमेशा कंटेंट के हिसाब से बनाना। डजेंट मैटर, अगर हमारी जरूरत है कि क्लास में कोई टॉपिक हम 55 मिनट में समझा पा रहे हैं तो हम 55 मिनट लेंगे। अगर हमारी जरूरत है कि हम 70 मिनट में समझा पा रहे हैं तो हम 70 मिनट लेंगे। अगर हमारा कोई टॉपिक, मान लीजिए एक चैप्टर उसका एक एपिसोड हो गया और वो हमारा 25 से 30 मिनट में खत्म हो जा रहा है तो हम 25 से 30 मिनट लेंगे, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं एक और काम करता हूं, मैं इन दो टॉपिक्स की सीट भी आपको आज भेज देता हूं। ये टॉपिक आप देखिएगा कि बहुत आसान होते हैं, जो कंप्लीशन ऑफ द फिगर होता है, जो हिडन फिगर होता है, बहुत आसान टॉपिक होते हैं। एक बार आप इनको देखिएगा, क्योंकि सीट आप लोग देखे रहेंगे और फिर मैं कल जब इसका वीडियो करूंगा तो आपको ये टॉपिक बहुत आसान लगेगा, बहुत ईजी लगेगा, ठीक। तो कल भी हम लोग नॉन वर्बल पे ही काम करेंगे, तो कल हमारा फोकस इस टॉपिक पे ज्यादा होगा। इन टॉपिक्स को तो मैं पांच मिनट में आपको समझा दूंगा, है ना, पांच मिनट में समझा के इन टॉपिक्स को मैं होमवर्क में दे दूंगा। कल हमारा फोकस इस टॉपिक पे ज्यादा होगा, इस टॉपिक पे हम लोग कल बेहतरीन काम करेंगे और फिर लास्ट में हम लोग फिगर काउंटिंग वाले टॉपिक को ले लेंगे। इस टॉपिक के साथ हम कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक को भी पढ़ लें और इस टॉपिक को भी पढ़ लें, ठीक है। तो ये कक्षाएं आपको यहाँ से देखी रहती हैं। तो ये सभी कक्षाएं आपको Ravi Tiwari official YouTube channel से मिल रही हैं। इसको आप लोग बढ़िया से जो है खूब बढ़िया से इसको सब्सक्राइब करिए, खूब बच्चों को यहाँ पर जोड़ दीजिए। मेरी तरफ से बेटा आज इतना ही। खूब अपना ख्याल रखिए, अच्छा रखिए। काफी दिनों बाद आज पहली क्लास है और कल से और बेहतरीन क्लासेस के साथ मैं उपस्थित रहूंगा। हम लोगों ने टारगेट ये लिया है कि हम लोग 15 से 20 नवंबर तक इस कोर्स को बढ़िया से समाप्त कर लेंगे, ठीक है। जल्द ही आपके लिए इसी चैनल पर मैं UP special, UP GK, static GK और करंट अफेयर्स के सेशन भी लाऊंगा, जो आपके इस एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी होंगे। Thank you so much, love you all, नमस्कार। आज मेरी तरफ से।